shanidev की चाल से तो हर कोई वाकिफ है। अगर आप पर शनि का कोई दोष चल रहा है तो शनि जयंती वो खास मौका है जब आप इन दोषों से मुक्त हो सकते हैं। लेकिन उन दोषों की पहचान कैसे करेंगे? अगर किसी पर शनि की Sade Sati चल रही है तो इसका क्या मतलब है? आपके जीवन में क्या संकेत आ सकते हैं, क्या परिवर्तन आ सकते हैं और शनि जयंती पर आप उनके लिए क्या कुछ उपाय कर सकते हैं? सिलसिलेवार बताएंगे गुरुजी।
देखिए लक्ष्मी जी, जब हम बात करते हैं शनि की Sade Sati की, तो देखिए इस वर्ष शनि जयंती पर शनि और राहु के योग से द्वादश योग का निर्माण हो रहा है। मंगल भी जून महीने की प्रथम तारीख को अपनी राशि मेष पर गोचर करेंगे। मंगल पर शनि की दृष्टि का संबंध होने से अनेकों विपरीत परिस्थितियां उत्पन्न होंगी। यद्यपि शनि से संबंधित अनेकों मान्यताएं समाज में प्रचलित हैं, लेकिन मैं बात करता हूं शास्त्र की। शास्त्र के अनुसार जब किसी के ऊपर शनि की Sade Sati का समय गोचर करता है, तब से उस जातक या जातिका के जीवन का अशुभ समय आरंभ हो जाता है और अशुभ समय के कारण साढ़े सात वर्ष तक जीवन परेशानियों से घिरा रहता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब किसी राशि से द्वादश भाव पर शनि का गोचर आता है तो यह समय Sade Sati का समय कहलाता है। शनि की Sade Sati में ढाई ढाई वर्ष के तीन चरण होते हैं। शनि का गोचर जिस राशि पर होता है उसके आगे वाली राशि पर Sade Sati का प्रथम चरण कहलाता है। जिस राशि पर shanidev स्थित होते हैं उस राशि पर Sade Sati का द्वितीय चरण प्रभावित करता है और पीछे वाली राशि पर शनि की Sade Sati के अंतिम चरण का प्रभाव होता है। वर्तमान समय में shanidev का गोचर Kumbh राशि पर हो रहा है। shanidev के Kumbh राशि पर गोचर के कारण मीन राशि पर Sade Sati का प्रथम चरण चल रहा है। Kumbh राशि पर Sade Sati का द्वितीय चरण है और मकर राशि पर शनि की Sade Sati का अंतिम चरण चल रहा है। देखिए Sade Sati का प्रभाव क्या है, पहले इस बात को समझ लीजिए। शनि की Sade Sati का संपूर्ण समय एक जैसा नहीं रहता है, उसमें परिवर्तन होता रहता है। Sade Sati का प्रथम चरण सर्वाधिक हानिकारक रहता है।
द्वितीय चरण में हानिकारक प्रभाव कम हो जाता है और शनि की Sade Sati का जो अंतिम चरण अर्थात तृतीय चरण है, Sade Sati के अंतिम चरण में shani dev जातक के शुभ कर्मों का फल प्रदान करते हैं। Sade Sati के अंतिम चरण में विवाह, संतान, नौकरी आदि के सकारात्मक फल मिलने शुरू हो जाते हैं। शनि की Sade Sati का प्रथम चरण यह बहुत ही खतरनाक समय होता है। Sade Sati के प्रथम चरण में जातक जातिका को अनेकों तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वैसे Sade Sati के प्रभाव से प्रभावित जातक जातिका को अपना विशेष ध्यान रखना चाहिए। Sade Sati काल में जातक जातिका को मुख्यतः मानसिक उलझनों का सामना करना पड़ता है। सिर दर्द, माइग्रेन जैसी समस्याएं होने के कारण सही फैसले लेने में कठिनाई आती है। जातक अपनी वाणी और क्रोध, अहंकार पर नियंत्रण खो देता है। Sade Sati काल में जातक को जीवन के बड़े फैसले लेने में परेशानी का सामना करना पड़ता है। व्यापार अथवा व्यवसाय में परिवर्तन से परहेज करना चाहिए। स्वास्थ्य से जुड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है। अब बात करते हैं द्वितीय चरण की। शनि की Sade Sati के द्वितीय चरण में अस्पताल जाना पड़ता है। जीवन साथी का स्वास्थ्य विशेष रूप से चिंता का कारण बना रहता है। देखिए, यदि आप शनि की Sade Sati से प्रभावित हैं तो आपके लिए उपाय क्या है? Sade Sati के प्रभाव से प्रभावित जातक जातिका को प्रतिदिन शनि चालीसा और हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। प्रतिदिन पूजा हेतु ऐसे मंदिर का चयन करना चाहिए जहां श्री हनुमान जी और श्री shani dev दोनों की प्रतिमा स्थापित हो। शनि जयंती दिवस से 40 दिन तक सरसों के तेल में काले तिल मिलाकर shani dev का तेल अभिषेक करते रहें। shani dev को नीले अपराजिता पुष्प की माला अर्पित करें। shani dev को shani dev मंदिर में भंडारा करें। शनिवार को shani dev मंदिर में भंडारा करें और शमी और पीपल के वृक्षों का आरोपण करें। ऐसा करने से आपको शनि की Sade Sati की पीड़ा से निजात मिल जाएगी और सब ठीक हो जाएगा। जय shani dev.